ठीक है।
नहीं नौजवान हो बूढ़ा हो।
ਨਹੀਂ ਬੁੱਢੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਬੁੱਢੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ।
अच्छा।
ਤੇ बस कोई अच्छा खासा हो आपकी तरह लगा लो।
मेरी तरह हो।
हाँ आपकी तरह लगा लो।
मैं तो मलंग सा बंदा हूँ सीधी सी बात है। हम्म, अच्छा।
तो फिर कोई बात नहीं है। हाँ जी।
सही। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन माजिद अली हैदरी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन इकराम जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं हर रोज़ मुआशरे की अक्कासी करने के लिए स्टोरीज़ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर होता रहता हूँ और ये हक सच पर मबनी कहानियाँ होती हैं। कुछ लोग इन्हें फ़ेक भी समझते हैं, खैर वो उनका अपना मामला है। हर रोज़ की तरह आज एक बार फिर मेरे साथ नौजवान खूबसूरत एक बहन मौजूद है। ये हमारी बहनें हैं, ये कौम की बहनें बेटियाँ हैं। इनका ताल्लुक़ एक गरीब घराने से है। इनके वालिद साहब फैसलाबाद में फ्रूट्स की रेड़ी लगाते हैं। इनका कहना है कि मैं शोबिस में गई, शोबिस की दुनिया, रंगीन दुनिया में काम करने के लिए। वहाँ पे इनके साथ प्रोड्यूसर्स, एक्टर्स, डायरेक्टर्स, कैमरामैन, सब लोगों का कैसा इनके साथ किरदार था, कैसा रवैया था। शोबिस की एक तलख हकीकत आइए नाज़रीन इस नौजवान लड़की की ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
कैसी हैं आप?
ठीक अल्लाह का शुक्र।
कितनी उम्र है आपकी?
मेरी बाईस साल।
अच्छा बाईस साल। तो तालीम कितनी हासिल की है?
मैं ज़्यादा तो नहीं हूँ मैट्रिक।
मैट्रिक। अच्छा मुझे ये बताएं कि आपका ताल्लुक़ एक गरीब ख़ानदान से है, तो शोबिस में क्यों गई, कौन लेके गया?
शोबिस में मेरी एक दोस्त थी उसके ज़रिए मैं चली गई।
हम्म अच्छा
तो बस फिर थोड़ा अरसा मैंने काम किया उसके बाद छोड़ दिया।
छोड़ दिया।
छोड़ दिया।
क्यों छोड़ा, छोड़ने की वजह क्या बनी?
वजह बस जो जिसके साथ ज़्यादा अटैच रहो वो काम देता है वरना नहीं अच्छा नहीं कोई मसलन सब मतलब है।
यानी कि आप ज़रा खुल के बताएं, अल्लाह ने आपको मौका दिए, किस तरह के वहाँ पे लोग हैं, किस तरह के हालात हैं, खुल के बताएं आप।
नहीं हालात तो वहाँ के ख़राब ही हैं ठीक है।
अच्छा।
तो क्योंकि जो प्रोड्यूसर है ना वो वैसे काम नहीं देते ठीक है।
हम्म
उन्हें मतलब है उनके साथ टाइम गुजारो तो वो आगे काम देते हैं वैसे नहीं देते ठीक है।
हम्म
तो बस यही हाल है इसलिए मैंने छोड़ दिया।
टाइम किस तरह का गुजारो, क्या कहते हैं, बिस्तर गरम करें?
हाँ जी बस ऐसे ही है कोई बिना मतलब को काम कोई देता नहीं
क्या उनका वो जिस्म तक ताल्लुक़ रखते हैं?
है। जी हाँ ऐसे ही है।
अच्छा तो प्रोड्यूसर ने आपके साथ किस तरह का रवैया अख्तियार किया?
बस उसने कहा था कि ऐसे करो, तुम ऐसे करो, हम तुम्हें काम देंगे, फ़िल्म में काम देंगे, ड्रामा में काम देंगे।
अच्छा।
मैंने कहा जी नहीं, मुझे नहीं चाहिए। मैंने उसके बाद मैंने छोड़ दिया, अब पार्लर का करती हूँ।
अच्छा।
हाँ जी, हाँ मैंने छोड़ दिया।
अच्छा अभी पार्लर का कहीं सीख रही हैं या आगे करना चाह रही हैं?
पार्लर का मैंने वहाँ जहाँ जॉब करती थी ना मसलन फ़िल्म इंडस्ट्री में, वहाँ ना एक सर थे, उसके साथ मैं ना पार्लर पार्लर में जाती थी और थोड़ा बहुत सीख लिया, अब सीखूंगी भी और साथ में करूँगी।
हम्म। अच्छा तो कोई अल्लाह का बंदा आपको पार्लर का सलोन का काम शुरू करवा दे तो अपना काम करना चाहेंगे?
हाँ जी, मैं करना चाहिए हूँ।
अच्छा तो अभी तक आप कुंवारी हैं?
हाँ जी, अभी तक कुंवारी।
शादी क्यों नहीं की?
शादी बस अभी तो नहीं की है, करूँगी। कोई अच्छा मिल गया ना इंसान इज़्ज़त देने वाला कोई, तो फिर करूँगी शादी।
अच्छा किस तरह की आपकी डिमांड्स हैं, कैसा नौजवान हो?
हाँ जी। अच्छा खासा कमाता हो जिनमें हम गुजारा कर लें, ज़्यादा नहीं मुझे ये चाहिए वो चाहिए, तो बस गुजारा जिनमें हो, ठीक है।
हम्म। नहीं नौजवान हो बूढ़ा हो?
ਨਹੀਂ ਬੁੱਢੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ, ਬੁੱਢੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ, ਤੇ बस कोई अच्छा खासा हो, आपकी तरह लगा लो।
अच्छा। मेरी तरह हो?
हाँ, आपकी तरह लगा लो।
मैं तो मलंग सा बंदा हूँ, सीधी सी बात है। हम्म, अच्छा।
तो फिर कोई बात नहीं है। हाँ जी।
सही। अपना थोड़ा सा फैमिली बैकग्राउंड बताएं।
फैमिली बैकग्राउंड, फैमिली में सिर्फ मैं ही हूँ, ठीक है, तो और एक अब्बू है मेरे पास, और कोई नहीं।
अच्छा। अच्छा।
हाँ जी।
पापा क्या काम करते हैं?
वो फ्रूट की रेहड़ी लगाते थे, तो अब नहीं लगाते।
अच्छा।
हाँ जी।
अब आपके हालात कैसे हैं?
ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, अब ठीक है।
अच्छा।
हाँ।
यानी कि आगे सच्ची मुच्ची शादी करना चाहती हैं?
हाँ जी, आगे <laughs> शादी करने का इरादा तो है, अगर कोई अच्छा मिल गया तो।
अच्छा हमारे बहुत से लोग हैं जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, बाहर के ममालिक में जो रहते हैं ना, काम शाम करते हैं, उन्हें कहते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी। तो काफ़ी कुंवारे भी हैं, ख्वाहिश भी करते हैं कि हमारी कोई बीवी हो जिसे हम इधर ले आएँ इस कंट्री में जहाँ काम करते हैं। तो इस तरह उनकी ख्वाहिश है कि कोई आप जैसी नौजवान लड़की हो और हम उसे इधर ले आएँ, अपने साथ रखें। तो अगर कोई वहाँ से आपके लिए प्रपोज़ल भेजता है तो क्या ख्यालात हैं?
तो हाँ, मैं कर लूँगी।
चली जाओगी वहीं?
चली जाऊँगी।
पक्की बात है?
पक्की बात है, चली जाऊँगी।
अच्छा और सुनाएं कोई आपकी ऐसी ख्वाहिश जो आज तक पूरी ना हुई हो?
ਬਸ ਖ਼ਵਾਹਿਸ਼ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਕੋਈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮਿਲੇ ਅੱਛਾ ਮਿਲੇ, ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਬਸ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲੇ। ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇਹੀ ਖ਼ਵਾਹਿਸ਼ ਸੀ, ਪਰ ਹੈ ਵਾ ਹੁਣ।
अच्छा बहन भाई नहीं है आपके?
बहन एक है छोटी बस।
कितनी उम्र है उसकी?
वो मुझसे छोटी है दो साल।
तो अम्मी फौत हो गई हैं?
हाँ जी, अम्मी नहीं है।
जब रात को सोती होंगी, रोती तो होंगी।
तो ज़ाहिर है अगर माँ हो साथ तो फिर ज़ाहिर बात है टेंशन कम हो जाती है। अब अम्मी नहीं है सर पर तो टेंशन तो होगी ना।
माँ की कमी कितनी महसूस करती हैं?
बहुत ज़्यादा है ये तो उनसे पूछो जिनकी नहीं है, ठीक है, तो मुझसे पूछे देखे गई।
अच्छा अब आप इधर आई हैं इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाने के लिए तो मुझे ये बताएँ, इधर लाहौर में रहती हैं या उधर फैसलाबाद रहती हैं डैडी के साथ?
नहीं अब नहीं मैं यहाँ लाहौर में ही अभी रहती हूँ। हाँ जी।
अच्छा इधर कोई रेंट का मकान लिया हुआ है, रूम लिया है, कैसे रहती हैं?
हाँ जी रूम लिया है रेंट पे। हाँ जी।
अच्छा कितना रेंट पे कर रही हैं?
नौ हज़ार रुपया।
नौ हज़ार।
हाँ जी।
तो कमा कितना लेती हैं?
कमा अगर एक दो लड़कियाँ आ जाएँ मेकअप के लिए तो हो जाता है कोई पाँच सौ रुपया कमा लेते हो कोई हज़ार कभी ऐसे एक दिन में।
एक दिन में? अच्छा।
हम्म।
अच्छा आपने शोबिस को छोड़ दिया, ऐसे ही है?
हाँ जी छोड़ दिया।
आप जैसी नौजवान लड़कियां हैं जिनके सर पे माँ का साया नहीं होता, जो बेबस मजबूर होती हैं, तो वो गलत धंधों में चली जाती हैं, ये क्या वजह है?
हाँ जी ऐसा होता है क्योंकि उन्हें समझाने वाला कोई नहीं होता।
अच्छा।
तो फिर ऐसे होती है इंसान बुरे भी मिलते हैं ज़िंदगी में अच्छे इंसान भी मिलते हैं। तो बस ऐसे मुझे भी कोई अच्छा इंसान मिल गया था।
सही।
तो मुझे उसने कहा कि ये अच्छा नहीं है तुम छोड़ दो।
अच्छा। फिर अच्छा इंसान कौन था वो?
मैंने छोड़ दी। ज़्यादातर मैंने पहली दफ़ा मुलाकात हुई थी उनसे तो उसने कहा ये छोड़ दो ठीक है आप मेरी बेटी की तरह हो और मुझे ये माहौल आपके लिए अच्छा नहीं है आप चली जाओ यहाँ से।
हम्म। अच्छा। सही। अब यानी कि पक्का पक्का आपने शोबिस को खैराबाद कह दिया।
हाँ जी पक्का पक्का मैंने छोड़ दिया।
अच्छा। और अभी कुछ हैं पैसे आपके पास खाने पीने के लिए, किराया वगैरह लगा के आई हैं?
जी हाँ गुजारा हो जाता है और कर भी रहे हैं कोई बात नहीं है। तो हाँ जी।
चले मैं थोड़ी सी आपकी खिदमत कर देता हूँ, बाकी आपने अपनी इज़्ज़त महफूज करके रखनी है, ठीक है? ये पकड़ें ज़रा, इज़्ज़त अपनी महफूज करके रखनी है, कोई उल्टा सीधा काम नहीं करना, ठीक है? ये लें जी, ये दस हज़ार रुपया, इसको आपने अच्छे कामों में ख़र्च करना है।
ठीक है। चलो ठीक हो गया अच्छे कामों के लिए मैं खर्च करूँगी।
क्या करेंगी इस दस हज़ार का?
ये दस हज़ार का कुछ राशन ले आएंगे कुछ बिजली का बिल वगैरह चला जाएगा।
हम्म हम्म।
हम्म।
चलें जी, और कोई डिमांड है आपकी?
डिमांड बस यही है कि मेरे लिए बस दुआ किया करो।
अच्छा, नहीं कुछ लड़कियां कहती हैं ना गाड़ियों वाला हो, कोठियों वाला हो, बंगलों वाला हो, इस तरह की कोई डिमांड है?
नहीं नहीं ऐसी नहीं है बस दुआ किया करो कि मुझे जो भी मिले अच्छा मिले और इज़्ज़त करने वाला मिले इज़्ज़त देने वाला मिले।
चलें जी नाज़रीन, ये बहन साहबा की आपने गुफ्तगू सुनी है और फ़िलहाल मुझे और बहन को इजाज़त दें, अपना ख्याल रखें। फ़ी अमानिल्लाह।